अबास अंसारी जेल में पूरी तरीके से सोया नहीं अबास अंसारी को मिली थी अबास अंसारी जेल में सो नहीं पाया खबर ये है कि वो टीवी पर या मोबाइल पर पिता का चेहरा देखने की मिननते करता रहा वो हाई सिक्योरिटी जेल में पूरी राट टहलता रहा, बेचैन रहा, रोता रहा बड़ी अपडेट ही आ रही है कि मुक्तारम सारी की मौत की खबर सुनते ही बेटा परिशान हो उठा, अब बास अंसारी जेल में पूरी राट सो नहीं पाया खबर ये है कि वो टीवी पर ही सही या फिर मोबाइल पर किसी भी माध्यम से पिता का आखरी बार चेहरा देखने की मिन्नत करता रहा, हाई सीक्यूरिटी जेल में पूरी राज टहलता रहा, रोता रहा, बेचैन दिखाई दिए तो मुक्तार अंसारी की शब को गाजीपूर में दफन कर दिया गया लेकिन अपने पती को आखरी बार देखने के लिए उसकी पतनी अफसा अंसारी तोची ही नहीं अफसा अंसारी करीब एक साल से फराट चल रही है, उन पर 75,000 का इनाम घोशित है, वही कासगन जेल में बंद मुक्तार का बेटा अबास अंसारी भी अपने पता की अंतिन सफर में शामिल नहीं हो पाया, वह कासगन जेल में बंद है और उसे पेरोल नहीं मिल पाई है आतंग का पर्यार रहा, गैंक्चर नेता मुक्तार अंसारी की मौत के साथ ही अपराध के एक युग और राजनीती के साथ उसके गड़ जोड के एक अध्याय कान्त हो गया है उस पर हत्या से लेकर जबन वसूली तक के 65 मामे दर्ज थे, देखे एक माफिया जिसका 40 साल चला सामराज्य एक बाहुबली जिसका जब्बी साल का सियासी सफर एक अपराधी जिसका सियासी गड़ रहा मौउं एक डॉन जिसका पुर्वांचल के कई लोग सभा सीटों पर दबदबा वो था मुखतार अंसारी उसकी साथ साल पहले हुई उल्टी गिनती शुरूर 25 साल की उम्र में पहली F.I.R कभी क्रिकेट के दुनिया का ओल्राउंडर रहा मुखतार अंसारी असी के दशक में साधू मकनू गिरोह में शामिल हो गया साल 1988 में पहली बार क्राइम के दुनिया में मुखतार का नाम आया आरोप था मंडी परिशत की ठेकेदारी को लेकर लोकल ठेकेदार सचीदानंद राय की हक्या का इसी दौरान पुलिस कॉंस्टेबल राजिंद्र सिंग की हक्या बनारस में कर दी गई इसमें भी मुखतार का ही नाम सामने आया 33 साल की उम्र में पहली बार MLA बना 90 के दशक में मुखतार अंसारी ने राजनीती में कदम रखा साल 1996 में मुखतार अंसारी पहली बार विधान सभा पहुंचा राजनीती में मुखतार का रुत्वा इसी से समझा जा सकता है कि अपने 26 साल के राजनीती की जीवन में मुखतार अंसारी को सिर्फ एक बार ही हार का सामना करना पड़ा और वो था 1994 का घाजीपुर उप जुनाव मुखतार अंसारी ने पाँच बार विधान सभा का चुनाव जीता था मुखतार को मिला था राजनीतीक संरक्षन मुखतार पर एक्शन लेने से बचती थी पुलिस एक्शन लेने वाले अधिकारियों का होता था ट्रांसफर मुखतार को मिले राजनीतीक संरक्षन की गवाही देते हैं 1991 बैच के PCS अधिकारी शैलेंदर सिंग जिन्होंने 2004 में UPSTF के DSP रहते हुए एक मामले में मुखतार अंसारी के खलाफ पोटा के तहट केस दर्ज करने की सिफारिश सरकार को भेजी थी शैलेंदर सिंग दावा करते हैं कि राजनेतिक काणों की वज़े से ततकलिन सरकार की ओर से मुखतार पर से मुकदमा हटाने का दावाव बनाया गया जिसके बाद बुल्हे स्टीफा तक देना पड़ा का ट्रांसपर और अंत में ऐसा माहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा पंद्रह दिन बाद दो हजार सत्रह से योगी सरकार के रिडार पर था माफिया मुखतार लंबे वक्त तक मुखतार अंसारी पर समाजवादी पार्टी और भौजन समाज़ पार्टी का सन्रक्षन रहा जिल में रहते हुए 2017 में आخرी बार मुखतार अंसारी ने विदान सभग चुनाव जीता 2017 में उत्तरपदेश की कमान योगी आदि तिनाथ को दी गई और उसके बाद से ही उसके जर्म के सामराज के पूरे दिन शुरू हो गए योगी सरकार की अपराद के खिलाफ जीरो टोलरेंस की नीती का ही असर था कि मुखतार अंसारी पंजाब की रोपर जेल में जा चिपा और वहां से यूपी आने को तयार नहीं था मुखतार को यूपी लाने के लिए योगी सरकार को सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ा एक तरफ मुखतार अंसारी के खिलाफ दर्ज मुकदमों की कोर्ट में प्रभावी पैरवी शुरू ही तो दूसरी तरफ माफिया के जर्म के सामराजी को द्वस्त करने पर एक्शन शुरू हुआ इसके बाद यूपी में बुल्डोजर की गरजना सुनाई देने लगी मुखतार के गैंग के 292 सहयोगियों के खिलाफ भी ताबर दोड एक्शन हुआ 160 मुकद में भी दर्ज किये गए इनमें से 186 सहयोगियों को पुलिस गिरफतार कर जेल तक भेच चुकी है वही पाँच शूटर पुलिस एंकाउंटर में मारे जा चुके हैं योगी सरकार में मुखतार अंसारी के करीब एक कई सो से भी जादा अवैद कारूबार बंद कराई जा चुके हैं सरकार के इस जबरदस्ट एक्शन में मुखतार अंसारी से संबंधित 605 करोड रुपई की संपत्ती जब्द की जा चुकी है मुखतार अंसारी की मौत पर अब तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं यूपी पुलिस के बुर्व अधिकारी मौत पर उठ रहे सवालों को बेबुनियाद बता रहे हैं मुझे याद है कि जब मैं डीजी पी था तब भी इस तरह की अफ़ाहे फैल दी थी कि उसको मार दे जाने का प्यास किया जा रहा है या उसे जहर दिया जा सकता है पंजाब पुलीस की कस्टडी में जब पंजाब की जेल में वो मुखतार अंसारी बन था तब भी उसके कई बार ऐसे अप्लिकेशन्स मेडिकल ग्राउंड्स में दिये हैं मैं स्वस्ता हूँ कि ये सर्वथा निर्मूल है और इसे खंडन किया जाना चाहिए कभी अब राद का पर्याय रहे मुखतार अंसारी की जेल में हुई मौत के बाद पुर्वांचल में जरायम के दुनिया का काला अध्याय हमेशा के लिए बंद हो गया कर अध्यारीवर्स कर श्राद कर जरुझ प्रोडीस कि अवीले से तो रहा है। छोविंवस्ती एंपे नियू नॉटन प्रम प्रमाप्टर सांवा फिए जियू कि वारे। आप प्रमावा रहाद कि अवीले प्रमाव मुचिना हैं आदे बाउलता ही में आप देख रहे हैं News AT India यारो, जो ए तेर में शॉर्ट सर्किट होगे शान्ता, शान्ता, शान्ता No chance घर में फिनुलेक्स के वायर्स ही नहीं MCBs भी लगे हुए है तो ये, बुआ एंट्री स्मोकिंगली होट होगी तब ही तो ये वायर्स बनेगी No stress, then no next झालड़किंघे होगे